Hello everyone, welcome to today's update. आज की मार्केट में अपडेट में हम बात करने वाले हैं bitcoin में आए हुए सडन डंप का। हमने देखा कि सुबह साढ़े छः बजे के आसपास एक सडन डंप आया bitcoin में। क्या इसका रीज़न हो सकता है उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ यूएस का क्रिप्टो बिल यहाँ पे लीक हो गया है एंड इस बिल में बहुत सारे पेजेस हैं, ऑलमोस्ट 600 पेजेस हैं, लेकिन यहाँ पे एक छोटी बहुत समरी मैं आपको दूंगा जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। बाकी इन डेप्थ समरी के लिए आप मेरा Newsletter सब्सक्राइब कर सकते हो, इट्स टोटली फ्री, आपको लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज के वीडियो। क्या एक्सपेक्टेड हो सकता है bitcoin से एंड ये मूव जो है इसके बाद आप क्या ट्रेड्स ले सकते हो। तो सबसे पहले हम ऑब्जर्व करते हैं कि bitcoin में हुआ क्या। एक्चुअली bitcoin यहाँ पे अच्छा खासा मूव कर रहा था, बट हमने देखा कि लेटर डेज में, मतलब जब एस एन पी 500 कम हो रहा था, उनका स्टॉक मार्केट बंद हो रहा था, तो हमने देखा कि एक रिजेक्शन हमें देखने को मिला स्टॉक मार्केट में एंड उसका इफेक्ट हमें bitcoin पे भी देखने को मिला। तो एंडिंग डेज में आप देख सकते हो एस एन पी 500 थोड़ा नीचे गया। ये वाली ट्रेंड लाइन काफ़ी हार्ड है एस एन पी 500 के लिए ब्रेक करने के लिए, तो यहाँ पे हमें थोड़ा सा नीचे जाता हुआ मार्केट दिखा। अब इसका क्या असर हुआ मोस्ट ऑफ द कॉइन्स में हम देखते हैं। तो bitcoin तो सीधा सीधा नीचे गिरा है एंड ये डेफिनेटली मैनिपुलेशन है, ठीक है, उसके रीजन मैं आपको बताता हूँ। तो this was a manipulated dump and why it happened. तो मेरी थ्योरी है वो ये है कि हमने देखा कि इस बंदे ने बॉट अंडरस्कोर स्लैम ने ये ट्वीट किया था कि यूएस का बिल लीक हो गया है and this was the source. तो छः बज के पंद्रह मिनट के आसपास इसने ये ट्वीट किया था एंड उसकी टाइम के आसपास ऑलमोस्ट छः घंटे पहले, तो आप अगर कैंडल्स भी गिनोगे तो ऑलमोस्ट छः घंटे पहले bitcoin कुछ इस जगह पे था, उसके बाद अचानक से bitcoin गिरा है। तो ऐसा क्या था इस बिल में कि इसने bitcoin को इतना ज़्यादा हिला डाला? यह है कुछ की टेक अवेज, इसको मैं और डिटेल में भी लिखूंगा। तो सबसे पहला जो था कि shit coins and anonymous team projects को यहाँ पे थोड़ा सा धक्का लगने वाला है। Shit coin and anonymous projects को यहाँ पे यूएस ने बोला है कि अब ये सब नहीं चलेगा, शिट कॉइन्स मीम कॉइन्स में एक दिक्कत आने वाली है, they need them to you know declare their identity. इसके बाद जो डाउज हैं, एक्सचेंजेस हैं एंड स्टेबल कॉइन्स हैं, इनको एक रजिस्टर्ड कंपनी होना ज़रूरी है, टैक्स पेइंग लाइबिलिटी इनके पास आने वाली है। इसके बाद और भी चीज़ें हैं, सिक्योरिटी लॉ यहाँ पे इन्होंने रिवैम्प करा है, क्रिप्टो एक्सचेंज के लिए एक सेपरेट प्रोविजन आया है एंड फी ऑफसेटिंग रूल यहाँ पे आया है। तो इसका मतलब है कि एक्सचेंजेस में फ़ीस यहाँ पे बढ़ने वाली है। तो मैं इसको बहुत अच्छी क्लियर टू अंडरस्टैंड लैंग्वेज में लिख के आपके साथ शेयर करूँगा, ठीक है। यहाँ पे एक दो घंटे हुए हैं एंड ये बहुत बड़ी डॉक्यूमेंट है, तो थोड़ा टाइम लग रहा है मुझे भी इसको पढ़ने में एंड आप लोगों को समझाने के लिए ईजी लैंग्वेज में इसको लिखने के लिए। तो do subscribe to the newsletter, I might even do a video later in the day. इसके बाद हम देखते हैं कि यार अचानक से डंप तो हुआ मार्केट, लेकिन इसके साथ साथ क्या हुआ, ठीक है, ये चीज़ भी देखना ज़रूरी है। तो अगर हम देखें तो इथीरियम के साथ क्या हुआ, इथीरियम अच्छा खासा मूव कर रहा था, नाइनटीन हंड्रेड डॉलर्स ये पहुंच गया था, अपना अपना टारगेट इसने टच कर लिया था। उसके बाद मैंने थोड़ा बहुत सेल करा, थर्टी फोर्टी परसेंट मैंने निकाला, बट यहाँ पे मैं और नेक्स्ट टारगेट जो मेरा नाइनटीन फिफ्टी डॉलर्स था उसका वेट कर रहा था, बट अचानक से मार्केट डंप होना स्टार्ट हुआ एंड हमने देखा कि ये वापस से हमारे बाइंग प्राइस पे आ गया, अक्यूमुलेशन जोन पे आ गया है। तो अभी भी मैं इसको सेल करूँगा तो मेरे को अराउंड एक दो परसेंट ही लॉस होगा, क्योंकि वो फीस वगैरह में जो जाएगा, बाकी तो ऐसा कोई लॉस होगा नहीं। I will not be selling obviously because this is a very good accumulation zone for Ethereum. And market में मैं यहाँ पे एक छोटा सा अपसाइड एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, राइट। ज़्यादा बड़ा नहीं होगा, आई थिंक एक छोटा अपसाइड आएगा, उसका रीज़न मैं आपको बता देता हूँ। तो bitcoin में ये जो पैटर्न आपको देखने को मिल रहा है अभी, ठीक है, इस पैटर्न को हम पहले भी देख चुके हैं। अगर आप थोड़ा सा जूम आउट करोगे, पीछे जाओगे तो हम उसको डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पे भी आपने देख चुके हो कि एक ऐसा पैटर्न देखने को मिला है, यहाँ पे भी देखने को मिला है, एंड और पीछे जाएंगे तो यहाँ पे भी देखने को मिला है। एंड जब भी हमें ये पैटर्न देखने को मिलता है तो एक चीज़ कॉमन रहती है कि हम थोड़ा सा अपसाइड लेते हैं, ठीक है, एक छोटा सा अपसाइड आता है मार्केट में, and that is your area to get out. अगर आप लॉन्ग्स में हो या कहीं पे फंसे हुए हो तो that is the area to cut your losses. थोड़े से अपने लॉसेस कम करो एंड वहाँ से निकल सको, ठीक है। ट्रेड अगर फेल भी होता है, मैनिपुलेशन से हो रहा है, किसी भी चीज़ से हो रहा है, तो आप उसको कैसे मैनेज करते हो, that is something that you should be knowing. यहाँ पे भी देखोगे तो एक सिमिलर टाइप का पैटर्न है, लेकिन इसके बाद भी थोड़ा सा ऊपर गया था, तो अचानक से हुए डम्प्स के बाद मार्केट थोड़ा सा ऊपर जाता है, उसके वहाँ पे आप अपने लॉसेस कट करो, उसके बाद डिसेंट चांस होता है कि थोड़ा ऊपर जाके और नीचे जाएगा, तो उसके अकॉर्डिंग आप चाहे अपने लॉसेस कम कर सकते हो, या फिर अगर आपको लग रहा है कि ऊपर जाएगा तो पोजीशन बिल्ड कर सकते हो, ठीक है। लॉन्ग टर्म हमारा क्या रेट रहा था यहाँ से कि हम थोड़ा सा ऊपर जाएंगे मार्केट में एंड उसके बाद नीचे आएंगे, तो ये कुछ ज़्यादा ही ऊपर चला गया, उसके बाद नीचे आना थोड़ा स्टार्ट हुआ है। मेरे हिसाब से यार थोड़ा सा बाउंस आएगा मार्केट में, क्योंकि S and P 500 ने ज़्यादा डंप नहीं लिया है। There is nothing too wrong with the fundamental. Video आगे बढ़ाने से पहले बात करते हैं आज के वीडियो के पार्टनर की, वो है Bit2Me. Bit2Me is a crypto exchange. It is one of the biggest crypto exchange in Spain and it is been there since 2014. 2014 से ही आपके पास आया है। इनके पास है ऑलमोस्ट 400 के users, 20 plus services and this is one of the most transparent crypto exchange. ये लोग मंथली रिपोर्ट देते हैं कि इनकी टीम में क्या चेंज हुआ, क्या रोड मैप है इस एक्सचेंज का, क्या क्या चीज़ें ऐड कर रहे हैं, रिमूव कर रहे हैं। And you can see that इनके पास बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं। They have a Bit2Me wallet, they have Bit2Me earn program जहाँ पे आप स्टेक वगैरह कर सकते हो। हाई फ्रीक्वेंसी एडवांस ट्रेडिंग अगर आप करते हो तो उसके लिए भी इनके पास एक प्लेटफॉर्म है। They have Bit2Me pay also, commerce custody और over the counter selling, premium perks etcetera etcetera. तो बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे अवेलेबल है। आप डायरेक्टली यहाँ जाके बाय कर सकते हो bitcoin एसेट्रा। आपको जस्ट साइन अप करना है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा टू बाय। आप डायरेक्टली कार्ड वगैरह से भी यहाँ पे बाय कर सकते हो। They also are very very highly focused on education, crypto education, and they have a dedicated learn platform too. तो आप इनको भी चेकआउट कर सकते हो। बेसिक कोर्स है इनका, how to buy bitcoin, Bit2Me academy है, जहाँ पे आपको ये cryptocurrency से लेकर ट्रेडिंग के बारे में सब कुछ सिखाते हैं। So do check out Bit2Me and thank you Bit2Me for supporting the crypto jargon updates. Let's get back to the video. तो ये बिल अभी जाएगा, इसको पास होने में टाइम लगेगा, इस पर थोड़ी लॉबिंग वॉबिंग होगी, तो ऐसा नहीं है कि ये कल ही पास हो जाएगा, इसमें काफ़ी टाइम लगेगा, एक दो महीने तो आराम से लग जाएंगे। एक दो महीने में हमारे पास और भी ज़्यादा डिटेल्स आएंगी। अभी बिल प्रेजेंट होगा, फिर इस पर डिबेट्स होंगी, फिर ये पास होगा, तो ऐसा नहीं है कि अभी ही पास हो रहा है, तो इतना ज़्यादा इफेक्ट नहीं करेगा मार्केट को। उस डिबेट के हिसाब से और ज़्यादा effect maybe it will happen later in the day, ठीक है। So that was the quick update on the market, क्या आपको करना चाहिए आज, क्या नहीं करना चाहिए, how to trade in the market, क्या चल रहा था क्रिप्टो बिल के साथ। तो अगर आपको ये अपडेट अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ लाइक करना ना भूले एंड सब्सक्राइब कर देना चैनल को अगर आप नए हैं यहाँ पे। Also subscribe to the newsletter अगर आपको इस बिल के बारे में पूरा पढ़ना है, जो कि मैं अच्छे बहुत ही क्लियर टू अंडरस्टैंड लैंग्वेज में लिखता हूँ। डिस्क्रिप्शन में आपको सारे लिंक्स मिल जाएंगे। Thank you for watching the video. I will see you in the next one.
Yeah, uh, yeah.
नो बजे रिपीट पे ये बीट गोरी पैग खींचे नीट लफ्ज मेरे हथियार पहली चोट में के सीन जैसे गिलटीन रगो में बहरा निकोटीन नशीला पदार्थ जैसे।